सल्मान खान ने सिरीदेवी के साथ दो ही फिल्मों में काम किया था इन में से पहली फिल्म का नाम चांद का टुकडा था जब चान का टुकडा फिल्म की सुटिंग सुरू हुई तो तब सल्मान खान के लंबे लहराते बाल थे लेकिन डारेक्टर सावन कुमार को उनका ये श्टाइल खास पसंद नहीं था जब डारेक्टर ने सलमान खान को बाल कटाने को कहा तो सलमान खान ने ये कहते हुए मना कर दिया कि इससे उनकी अगली फिल्मों पर असर पड़ेगा फिर सावन कुमार ने सलमान खान के पिता सलीम खान से कहा कि उनके बाल बहुत खराब लग रही हैं जिने कटवाना की पड़ेगा सलीम सहाब ने डारेक्टर से कहा कि वो बिल्कुल भी टेंसन ना ले अगली सुभह जब सल्मान खान सेट पर पहुँचे तो उनके बाल कट छट चुके थे डारेक्टर खुस हो गई हाला कि बताया जाता है कि सल्मान खान ने अपने मन में सावन कुमार डारेक्टर को पिता से सिकायत करने के लिए कभी माप नहीं किया था और सल्मान खान डारेक्टर की इस बात से खफा हो गए थे एक पुराने इंटर्व्यू में सल्मान खान ने कहा था कि सिरी देवी को पड़ते पर रोमांस करने में वे बहुत ही खबराये थे क्योंकि उनकी स्क्रीन प्रेजेंस ऐसी थी कि हीरो वीरो सब उनके सामने फिके पड़ जाते थे